कक्षा बारह केमिस्ट्री की क्लास में आप सभी का स्वागत है। हम पढ़ रहे हैं कृषि रसायन विज्ञान। इसमें आपका अध्याय नंबर एक है मृदा जीवांश पदार्थ, जिसमें हम पढ़ेंगे मृदा के बारे में, मृदा जीवांश पदार्थ, मृदा जीवांश पदार्थ के बारे में, मृदा अभिक्रिया के बारे में, अम्लीय तथा लवण प्रभावित मृदाएं पढ़ेंगे, पादपों के आवश्यक पोषक तत्व, उर्वरकों की मृदाओं में अभिक्रिया एवं फसलों में प्रभाव, और फिर हम पढ़ेंगे दुग्ध रसायन। तो सबसे पहले चैप्टर का नाम मृदा खनिज चट्टानों का अपक्षय और मृदा निर्माण। इसमें मैं आपको बता देता हूँ नए तरीके से जो सिलेबस में बदलाव हुआ उस अनुसार मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ कि हमें सिर्फ यही चीज़ें पढ़नी है, मैंने जो आपको ऊपर लिख रखी है, ठीक है। तो अपने को मृदा पढ़नी है, खनिज पढ़ने, चट्टानों का अपक्षय, लेकिन उसमें चट्टानें नहीं पढ़नी है और मृदा निर्माण पढ़ना है, ठीक है। तो सबसे पहले मृदा से शुरू करते हैं। मृदा शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के शब्द सोलम से हुई है, जिसका शाब्दिक अर्थ फ्लोर अर्थात फर्श होता है। क्या होता है? फ्लोर, सरफेस या फिर फर्श। अगला पॉइंट नेक्स्ट, मृदा को पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत माना जाता है। मृदा एक त्रिविमीय पिंड है जिसकी लंबाई, चौड़ाई एवं गहराई होती है। मृदा पौधों की वृद्धि के लिए यांत्रिक आधार प्रदान करती है, जल एवं पोषक तत्वों को प्रदान करती है। मृदा भूमि की ऊपरी सतह पर असंगठित खनिज पदार्थ तथा पादप वृद्धि के लिए प्राकृतिक माध्यम प्रदान करती है। ये हमने बात की थी मृदा के बारे में, ठीक है। अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं तो परिभाषा आती है। परिभाषा देखिए, बुक के अनुसार आप देखोगे तो आपको काफ़ी सारी परिभाषाएं और ऐसे आप यूट्यूब पर भी देखोगे काफ़ी सारी परिभाषाएं देखने को मिलेंगी। लेकिन हमें एक, मैं आपको सीधी सा एकदम सिंपल परिभाषा बताता हूँ। मृदा एक प्राकृतिक पिंड है जो विच्छेदित एवं अपक्षित खनिज पदार्थों तथा कार्बनिक पदार्थों के सड़ने से बने विभिन्न पदार्थों के परिवर्तनशील मिश्रण से परिच्छेदिका के रूप में विकसित होती है। यह पृथ्वी को एक पतले आवरण के रूप में ढकती है तथा जल एवं वायु की उपयुक्त मात्रा के मिलने पर पौधों को यांत्रिक आधार पर जीविका प्रदान करती है। ये भी काफ़ी डिफिकल्ट है, तो सुनिए अब मेरी परिभाषा। मृदा एक प्राकृतिक पिंड है जिसमें पौधों को वृद्धि पौधों के वृद्धि और विकास के लिए यांत्रिक आधार और पोषक तत्व प्रदान करती हैं। बस ये हो गया सीधा सादी एकदम सिंपल परिभाषा, ठीक है।
दोनों चीज़ें मैंने आपको बता दी। अब आती है मृदा की विशेषताएं। तो मृदा की विशेषताएं, मृदा एक प्राकृतिक पिंड है। यह पादप वृद्धि के लिए एक प्राकृतिक माध्यम तथा कृत्रिम माध्यम है। कृत्रिम रूप से इसका संश्लेषण नहीं होता है, सॉरी। अगला पॉइंट, विभिन्न संस्तरों में विभाजित होती हैं। पदार्थ के संचार, स्थानांतरण तथा संचयन के कारण मृदाओं में विभिन्न परतें होती हैं। मृदाओं में विभिन्न पैतृक पदार्थों एवं जलवायु संबंधी कारकों के कारण अकारकी, रासायनिक एवं जैविक अंतर पाया जाता है। दोनों पॉइंट्स में क्या डिफरेंस है कि इसमें संस्तरों में विभाजित होती हैं, हॉरिजन्स होते हैं, जैसे A B A O B C और आर, लास्ट में आर होता है जो कि पत्थर वाला होता है। तो पदार्थों के संचार, स्थानांतरण, संचयन के कारण मृदाओं में विभिन्न क्या होती है, परतें होती हैं। अलग अलग परतों में अलग अलग प्रकार की मृदाएं होती हैं। दूसरा पॉइंट कह रहा है कि मृदाओं में विभिन्न पैतृक पदार्थों एवं जलवायु संबंधी कारकों के कारण उसकी अकारकी, रासायनिक एवं जैविक अंतर पाए जाते हैं। ठीक है, यहाँ तक क्लियर होगा। अब आते हैं फंक्शंस ऑफ सॉइल, मृदा के कार्य क्या है। तो नंबर एक, भूपपड़ी एवं वायुमंडल के मध्य में मृदा एक आंतरिक सतह होती है। इस प्रकार यह प्राकृतिक साधनों जैसे ऊर्जा, जल, गैस एवं पोषक तत्वों को पोषक तत्वों का पुनर्चक्र करती हैं। दूसरा पॉइंट क्या है, पहला पॉइंट समझ लीजिए, मैं चलिए दोनों पॉइंट साथ में समझाऊंगा मैं आपको। मृदा पौधों की वृद्धि के लिए यांत्रिक आधार जल एवं पोषक तत्व तथा पादप जड़ों को ऑक्सीजन प्रदान करती हैं। मृदा सूर्य उष्मा को भंडारण करती है और उससे वृद्धि करते हुए पौधों को प्रदान करती हैं। अब देखिए फर्स्ट पॉइंट क्या कहना चाह रहा है कि भूपपड़ी एवं वायुमंडल के मध्य मध्य में मृदा एक आंतरिक सतह है। ठीक है, उसके बाद में कह रहा है कि इस प्रकार यह प्राकृतिक साधनों, ऊर्जा, जल, गैस एवं पोषक तत्वों का क्या करती है, पुनर्चक्रण करती है। दूसरा पॉइंट उसी से रिलेटेड है कि मृदा पौधों की वृद्धि के लिए यांत्रिक आधार, जल एवं पोषक तत्व तथा पादप जड़ों को ऑक्सीजन प्रदान करती है। मृदा सूर्य ऊष्मा को भंडारण करती है और उसे वृद्धि करते हुए पौधों को प्रदान करती है। क्लियर है। तीसरा हमारा कार्य क्या है कि मृदा को ऊपरी सतह कृषि फसलों के उत्पादन में प्रयोग की जाती है। मृदा की ऊपरी सतह जो होती है वो कृषि के लिए उपयोगी होती है और कृषि में उपयोग की जाती है। मृदा विभिन्न जीवों के लिए प्राकृतिक निवास स्थान होती है। मृदा का प्रयोग इमारतों के निर्माण, सड़कें तथा निरंतर निरर्थक पदार्थों को मिलाने में किया जाता है। अब आता है मृदा का अध्ययन।
मृदा का अध्ययन किन किन शाखाओं में करते हैं? तो मृदा का अध्ययन दो रूपों में किया जाता है, पेडोलॉजी और इडेफोलॉजी। पेडोलॉजी, मृदा एक प्राकृतिक पिंड माना जाता है। यह विज्ञान मृदा के जन्म, निर्माण तथा वितरण से संबंधित है। यानी कि पेडोलॉजी में जो हम पढ़ते हैं वो मृदा के निर्माण के बारे में पढ़ते हैं, उसका जन्म किस प्रकार से हुआ और उसका डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, वितरण किस प्रकार से हुआ, उसके बारे में किस शाखा में पढ़ते हैं, पेडोलॉजी में पढ़ते हैं। दूसरा आता है एडेफोलॉजी, मृदा शास्त्र। मृदा का अध्ययन उच्च पादप समुदाय के दृष्टिकोण से किया जाता है। उच्च पादप के समुदाय कौन कौन से होते हैं, जिनसे आप पौधों की वृद्धि के लिए हम उपयोगी करते हैं, फसलों के उत्पादन के लिए, और जो हम वो मृदा का उपयोग करते हैं अलग-अलग तरीके से, तो उच्च पादप समुदाय के जो दृष्टिकोण से यहाँ पर एडेफोलॉजी में अध्ययन किया जाता है। ये थी आज हमारी छोटी सी केमिस्ट्री की क्लास। आई होप इस क्लास के माध्यम से आपने बहुत कुछ सीखा होगा और आपने पढ़ा भी होगा। नोट्स आपके टेलीग्राम चैनल पर ये पीडीएफ अपलोड हो चुकी हैं। फिर से कह रहा हूँ एक बार, तो सीधा जाइए टेलीग्राम चैनल पर और इस पीडीएफ को नोट कर लीजिए, और ये नोट्स आपको बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड हो रहे हैं, तो आप इनसे पढ़िए। धन्यवाद, मिलते हैं हम नई क्लास में। Bye bye.